हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं Commerce ePathshala में। और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं MCO 1 के क्वेश्चन नंबर 3 के बारे में, जो कि है discuss the modern theory of organisation, how are they relevant in modern organisation. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये सवाल आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसीलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। साथ ही साथ मैं बोलना चाहूंगा कि ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट कर दी गई हैं हमारे द्वारा। जो लोग ऑनलाइन क्लासेस में इंटरेस्टेड हैं, चाहे वो बीकॉम के स्टूडेंट हो या फिर MCOM के, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप हमें रिक्वेस्ट कर सकते हैं, वहां पे मैं आपको फीस के डिटेल्स एंड ऑल मैं आपको शेयर कर दूंगा। जुड़ने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर आपको स्क्रीन पे भी दिख जाएगा पीडीएफ में। साथ ही साथ आप हमें आपको डिस्क्रिप्शन में भी हमारा लिंक दिख जाएगा, आप वहां से भी डायरेक्टली मुझसे बात कर पाइएगा। ठीक है, तो चलिए फिर आज का स्टार्ट करते हैं लेक्चर। सबसे पहले उससे पहले कहना चाहूंगा कि अब अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये हमारा आज का टॉपिक है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बात ये बोली जा रही है कि हमें सबसे पहले डिस्कस करना है कि एक ऑर्गेनाइजेशन का जो मॉडर्न थ्योरी है, किस थ्योरी के तहत एक ऑर्गेनाइजेशन जो है काम करता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ कितना रेलेवेंट है, है ना, जो मॉडर्न थ्योरी है वो अभी के टाइम पे जो मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसके लिए वो थ्योरीज कितनी ज्यादा रेलेवेंट है, कितनी सही है, कितना उनका काम हो पाता है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। So the modern organisation theory believes in dynamic condition at micro and macro levels. It identifies the dramatic changes that are taking place in the society. ठीक है ना, तो अभी के टाइम पे मॉडर्न ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी के तहत ये माना जाता है कि जो एनवायरनमेंट है हमारा, जिस एनवायरनमेंट के तहत एक बिजनेस, जिस एनवायरनमेंट में एक बिजनेस काम करती है, अपनी फंक्शनिंग को करती है, वो बहुत ही डायनामिक है। वहाँ का जो कंडीशन है वो बहुत ही डायनामिक है। आज अगर सिचुएशन आपके फेवर में है तो अगले दिन आपके ऑपोजिट में हो सकता है, आपके एंटी हो सकता है। तो आपको जो है अपनी सिचुएशन के साथ साथ आपको जो है अपने चीजों में बदलाव करने की जरूरत है। जब भी आपको ऐसा सिचुएशन पड़ेगा, जब आपको चेंजेस करने की आवश्यकता पड़ेगी, तो फिर आपको चेंजेस करने पड़ेंगे। ठीक है ना, ये बात यहाँ पे बोली जा रही है कि डायनामिक कंडीशन के में अभी हम लोग रह रहे हैं और जो भी चेंजेस अभी हो रहे हैं, है ना, यहाँ देखो लिखा हुआ है it identifies the dramatic changes. ठीक है ना, मॉडर्न थ्योरी जो है, जो भी चेंजेस अभी हो रही हैं उनको वो आइडेंटिफाई करता है जो कि सोसाइटी में हो रही है, और फिर उसके अकॉर्डिंग जो है अपने डिसीजंस लेता है या उसके अकॉर्डिंग जो अपने स्ट्रेटेजी को तैयार करता है। ठीक है, the modern organisation theory is compilation of outlook of diverse theorists of organisation. ठीक है ना, तो जो मॉडर्न थ्योरी है ये कंपाइलेशन है, पूरा का पूरा जो थ्योरिस्ट अभी तक हुए हैं उन्होंने जो जो चीजें बताई हैं और ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी के बारे में, उसका एक कंपाइलेशन है मॉडर्न थ्योरी, है ना, कि किस सिचुएशन में किस तरीके से आपको बिहेव करना है, किस सिचुएशन को किस तरीके से टैकल करना है, है ना, इस तरह की चीजें। So the theory is based on the representation of a structure, therefore it is considered to be identical with system theory, है ना। तो ये जो थ्योरी है देखो, ये एक स्ट्रक्चर के ऊपर बेस है, ऐसा नहीं है कि आपने बोल दिया बस हो गया, है ना। एक स्ट्रक्चर के ऊपर बेस है, उसका एक स्ट्रक्चर है कि पहले ये हुआ, फिर ये हुआ, फिर ऐसा सिचुएशन होगा, फिर वैसा सिचुएशन होगा। तो चूंकि इस चीज के ऊपर ये बेस है, इसलिए हम लोग इसे एक सिस्टम थ्योरी भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। So Chester I Barnard analyzed organization as a societal arrangement of supportive communications among the members or organization, individuals and clusters are part of environment, है ना। तो चेस्टर आई बर्नार्ड, इनका नाम आप याद रख सकते हो। इन्होंने कहा कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एक सोसाइटल अरेंजमेंट होता है। एक ऑर्गेनाइजेशन जो होता है वो एक सोसाइटी की तरह होता है, उसके अरेंजमेंट की तरह होता है, जिसके अंदर बहुत सारे लोग हैं, मेंबर्स हैं और ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें इंडिविजुअल्स हैं, कस्टमर्स हैं, जो कि पूरा का पूरा जो हमारा एनवायरनमेंट है, BUSINESS ENIRONMENT, उसका हिस्सा है। तो उसमें जितने भी सारी चीजें हो रही है वो एक तरीके से जैसे सोसाइटी में चेंजेस आते हैं, लोग हैं, उसी तरीके से चीजें जो है एक ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है। इसलिए यहाँ पे देखो ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी हम लोग पढ़ रहे हैं, तो ऑर्गेनाइजेशन थ्योरी जो बाहर का जो एनवायरनमेंट है उससे बहुत हद तक सिमिलर होता है, क्योंकि मानव जब एक सोसाइटी से निकल करके किसी और जगह पे जाता है काम करने के लिए, तो वहां पे भी वो सेम सोसाइटी क्रिएट कर लेता है, वहां पे भी उसके फ्रेंड्स बनते हैं, वहां भी उसको कुछ अच्छी चीजें होती हैं, कुछ बुरी चीजें होती हैं। तो ये सारी की सारी चीजें जो है ना एक तरह से कनेक्टेड है, है ना। तो चेस्टर आई बर्नार्ड ने एक ऑर्गेनाइजेशन को as a societal arrangement एक तरीके से कहा है कि यहाँ पे कम्युनिकेशंस होता है between the members, organisation, individuals and clusters, इस तरीके से, ठीक है। मैरी पार्कर फॉलेट के अगर आइडियाज की बात करें, उन्होंने कहा है Mary Parker Follett had laid emphasis on the integration of individual and organizational units through system approach, है ना। तो यहाँ पे इन्होंने इंटीग्रेशन की बात की है, एक व्यक्ति जो काम करने जा रहा है और जिस जगह पे वो काम कर रहा है, तो उसके आपस में जो एक अच्छा तालमेल बैठेगा, एक सिस्टम अप्रोच के तहत, एक सिस्टम के तहत दोनों के बीच में जो है इंटीग्रेशन क्रिएट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ताकि आप ट्रस्टवर्दी हो सको और अपना काम जो है ठीक तरीके से कर सको। उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो दो फैक्टर्स हैं किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए, इंडिविजुअल्स चाहिए और वो बिजनेस अपने आप में एक फैक्टर है, तो दोनों मिलकर के साथ में जब काम करते हैं तो आपका रिजल्ट और अच्छा निकल करके आता है, राइट। तो मैरी पार्कर फॉलेट का कहना था, या उन्होंने एक तरीके से एम्फेसिस किया कि अगर आपको बिजनेस अच्छे तरीके से चलाना है और जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको अगर उसका कल्चर अगर आपको बहुत अच्छा करना है, तो उसके लिए आपको इंटीग्रेशन क्रिएट करना पड़ेगा कि एक इंडिविजुअल और आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, है ना, और मतलब उसको वो चीज एहसास दिलाना, ठीक है ना, that you are a part of this company and you are very important to us and whatever you are doing means to us, ठीक है ना, जो भी चीजें वो करते हैं वो मायने रखता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक इंटीग्रेशन क्रिएट करना पड़ता है between the individual and the organizational units, ठीक है। नॉर्बर्ट वीनर की बात करें तो उन्होंने कहा, अब वो पायनियर थे इस मामले में, मतलब इन्होंने और भी पहले आकर के ये बात कही थी कि cybernetics gave crystal clear vision of organization as a system, ठीक है। तो जो साइबरनेटिक्स होता है उसके अकॉर्डिंग, मतलब एक तरीके से जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एज ए सोसाइटल चीजें हैं, उसी में भी वही सारी चीजें होती हैं एंड ऑल सारी चीजें, वो बात उन्होंने नॉर्बर्ट वीनर ने बहुत पहले कह दी थी। Many other operational researchers like Churchum etc were also among those who think that the system of an interrelated having multifaceted functions related to the various components. Some more social scientists like Kuntz and Kalu represented a complete theory of organization using open systems approach, है ना। तो यहाँ पे एक चीज तो आपको समझ में आ गया होगा कि सारे के सारे लोगों का ये मानना है कि ये एक सिस्टम अप्रोच के तहत काम कर रहा है। पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो एक पूरा पूरा जो एक तरीके से सोसाइटल अरेंजमेंट होता है जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन का, वो एक तरीके से कंप्लीटली एक सिस्टम अप्रोच के तहत काम करता है, सिस्टमेटिकली काम करता है। ये बात तकरीबन सारे के सारे जितने भी पायनियर्स हुए हैं, जितने भी थ्योरिसिस्ट हुए हैं, उन्होंने सारे सारे के सारे लोगों ने ये बात कही है, ठीक है। अगले पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। So the systems approach is extensively used in organizational investigation. It has proved to be a very useful tool for the conceptualization of organization and its external and internal relationships. ठीक है, तो सिस्टम अप्रोच में ये बात बोली जाती है कि सिस्टम अप्रोच जो है उसका इस्तेमाल एक ऑर्गेनाइजेशन इन्वेस्टिगेशन में बहुत अच्छे तरीके से होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन में अच्छे तरीके से होता है। आप जब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे तो वो सिस्टमेटिकली काम करेगा, ठीक है, कि ऊपर से कोई ऑर्डर आया, उसने अगले वाले जो सबऑर्डिनेट था उसको बताया, उसने अपने सबऑर्डिनेट्स को बताया, उसने एम्प्लॉइज को बताया, सबको बताया, फिर उन्होंने उसके अकॉर्डिंग जो है काम करना स्टार्ट किया। काम करने के दौरान फिर जो भी चीजें हुई उसका रिपोर्टिंग वो लोग जो है धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ अपना करते जाते हैं। तो इसका ना एक सिस्टम होता है पूरा का पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन को चलाने का, ठीक है ना। तो ये जो सिस्टम अप्रोच है उसी के बारे में बोली जा रही है कि सिस्टम अप्रोच का इस्तेमाल जो है वो ऑर्गेनाइजेशनल इन्वेस्टिगेशन में होता है, और ये कहा जाता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है कंसेप्चुअलाइजेशन का, जो कि हम ऑर्गेनाइजेशन का करते हैं, चाहे वो एक्सटर्नल हो या फिर इंटरनल उसका रिलेशनशिप हो, ठीक है ना। It also assist in contingency और situational view of organization which makes a fundamental disappearance from the traditional approach that emphasized generally as one of the best way of structuring organization, ठीक है ना। तो जो सिस्टम अप्रोच है इसको एक तरीके से बहुत ही अच्छा एक ना तरीका बताया जा रहा है जिसके जरिए आप एक ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही बेहतर बना सकते हो। सिस्टमेटिकली अगर चीजें होंगी तो बहुत अच्छी होंगी, लेकिन ये सेम चीज, यही चीज जो है मिसिंग है जो ट्रेडिशनल ऑर्गेनाइजेशन है, जो ट्रेडिशनल अप्रोच है ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर का, उसमें ये चीज मिसिंग होती है। लेकिन अभी के टाइम पे मॉडर्न थ्योरी के अकॉर्डिंग सिस्टम अप्रोच का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है, सिस्टम के तहत चला जाता है, सिस्टम के अकॉर्डिंग सारी चीजें जो है अरेंज्ड होती हैं, जिसके कारण से एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन जो है, एक मैनेजमेंट जो है वो ठीक तरीके से काम कर पाता है, ठीक है। Under the control of systems theory, the current view of organization, माफी चाहूंगा, the current view of organization analysis is that the structure can vary from situation to situation depending upon such factors as their environment conditions and technology. ठीक है ना। तो सिस्टम अप्रोच के तहत वही बात बोली जा रही है कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो होता है वो वेरी करता है अपने स्ट्रेटेजीज में, अपने प्लान्स में, जैसा जैसा एनवायरनमेंट होगा, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी होगी, उसमें जो भी चेंजेस आएंगे उसके अकॉर्डिंग जो है वो भी चेंजेस को करेगा, ठीक है ना। उसको वो साथ में करके करने की कोशिश करता है ताकि किसी को दिक्कत ना हो, जो भी एनवायरमेंटल चेंजेस हो रहे हैं उसको उसमें आप बहुत ही जल्दी अडेप्ट कर सको, है ना। इस तरह की चीजें यहाँ पे बात की गई है। Scott and Mitchell proposed contingency approach as new microphase in management.
अभी देखो कि कंटिजेंसी का मतलब क्या होता है। कंटिजेंसी का मतलब होता है एक ऐसा सिचुएशन जो कि अभी एग्जिस्ट नहीं करता बट आने वाले समय में हो सकता है। मतलब वो पोटेंशियल थ्रेट भी हो सकता है, पोटेंशियल अपॉर्चुनिटी भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। कंटिजेंसी का मतलब है कि आपको अंदेशा है कि ऐसा हो सकता है पर जरूरी नहीं है कि वैसा हो। तो अभी के टाइम पे मॉडर्न थ्योरी में कंटिजेंसी अप्रोच का भी इस्तेमाल किया जाता है, because कब कैसा सिचुएशन हो जाए, एनवायरनमेंट आप कब आपके फेवर में रहे कब आपके अगेंस्ट में रहे, ये समझ पाना बहुत ही मुश्किल है। इसीलिए एक तरीके से इस अप्रोच का इस्तेमाल जो है इस वाली चीज में किया जाता है। <clears throat> माफी चाहूंगा। ओके, आगे चलते हैं then. So its major attention was problem solving puzzles and putting out fire. The approach had practical and realist flavours, है ना। तो ये जो कंटिजेंसी अप्रोच है, ये जो मॉडर्न अप्रोच है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को एक तरीके से चलाने का या उसके कल्चर को बिल्ड करने का, वो है एक तरीके से पजल सॉल्विंग, है ना। लोग पजल अगर है तो उसको किस तरीके से सॉल्व करना है, जो बड़े बड़े प्रॉब्लम्स है उसको किस तरीके से सॉल्व करना है, लोगों को पुश करना कि भाई तुम अच्छे तरीके से काम करो, नए नए आइडियाज लेकर के आओ, है ना। रियलिस्टिक चीजें इसमें होती हैं मॉडर्न थ्योरी में। ऐसा नहीं कि जो पहले पढ़ के आया बस उन्हीं सब चीजों को अप्लाई करना है। जो भी चीजें अभी हो रही है एनवायरमेंट उसके अकॉर्डिंग आपको अडेप्ट करना होगा, चेंजेस आपको लानी होगी, ठीक है ना। तो ये बहुत ही रियलिस्टिक होता है। साथ ही साथ जैसे पुटिंग आउट फायर की बात की जा रही है, ये जो फ्रेज है इसका मतलब होता है एक तरीके से आप लोगों को पुश करो कि वो जाकर के और बेहतर कर सकें। स्टीव जॉब्स का आपने नाम सुना होगा। एप्पल को खड़ा करने के पीछे सिर्फ स्टीव जॉब्स नहीं थे, उनके एम्प्लॉइज थे। स्टीव जॉब्स ने स्टार्टिंग में इनिशियली बहुत मेहनत किया, बट आगे जाकर के वो अपने जो उनके जो सबॉर्डिनेट्स थे, जो उनके साथ काम करते थे, वो उनको इस तरीके से मोटिवेट करते थे, एनकरेज करते थे कि पुटिंग आउट फायर वाली जो बात है वो करते थे, जिसके कारण से वो लोग और अच्छे तरीके से काम किया उन लोगों ने। और अभी के टाइम पे आप जानते हो कि एप्पल की ब्रांड वैल्यू क्या है, दुनिया में सबसे ज्यादा ट्रस्टवर्दी ब्रांड अभी अगर कोई है तो वो एप्पल है, ठीक है ना। एक तरीके से वो चीज करने की बात यहाँ पे की जा रही है मॉडर्न थ्योरी में। It is considered as gentle wind in the management literature that disperse the humanistic and general system fog. ठीक है, the main benefit of contingency theory was that it compelled us to be aware of the complexity in every situation, है ना। तो जो सबसे बड़ा जो बेनिफिट है कंटिजेंसी थ्योरी का वो यही है कि आगे जाकर के जो कॉम्प्लेक्सिटी आएगी हर एक सिचुएशन में, वो सिचुएशन को आप किस तरीके से हैंडल करोगे, वो एक तरीके से ये आपके अंदर बिल्डअप करता है, ठीक है। आपको अवेयर कर देता है कि देखो आगे जाकर किस तरह का सिचुएशन हो सकता है, so we'll have to be prepared for that situation, है ना, ये चीज। So it forces us to take active and dynamic role in delivering out the best possible solution for each problem. यही मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। कंटिजेंसी अप्रोच हमें ये एक तरीके से फोर्स करता है कि किस तरीके से हम एक्टिव और डायनामिक गत्यात्मक चीजें चेंज होते रहना, जैसे सिचुएशन चेंज होगा हम भी चेंज हो जाएंगे, है ना। तो वो किस तरीके से आप इन सारी चीजों को करते हुए बेस्ट पॉसिबल आप ऑप्शन निकाल सको हर एक प्रॉब्लम का, देखो जब भी कोई प्रॉब्लम आती है ना तो लोगों का उसको अप्रोच करने का नजरिया अलग अलग होता है। कोई उसको बहुत बड़ा प्रॉब्लम समझ लेते हैं, कुछ करते नहीं है उसको ठीक करने के लिए। कोई वहां पे अपॉर्चुनिटी वहां पे देखते हैं कि भाई प्रॉब्लम तो है लेकिन साथ ही साथ अपॉर्चुनिटी भी है। मैं कल भी एक एग्जाम्पल दे रहा था कि कोविड के टाइम पे इतना बड़ा क्राइसिस था पूरे वर्ल्ड में, लेकिन फिर भी इंडिया में 28 यूनिकॉर्न्स निकल करके आए भाई साहब। एक एक कंपनी की वैल्यूएशन 7,500 करोड़ से ज्यादा, 28 यूनिकॉर्न्स, आप समझ रहे हो ये कितना बड़ा मतलब थ्रेट था हमारे लिए, प्रॉब्लम थी, लेकिन लोगों ने उसको अपॉर्चुनिटी में बदला। और अभी के टाइम पे 28 यूनिकॉर्न्स इंडिया में एग्जिस्ट करते हैं जो कि कोविड के पीरियड में बने हैं। आप समझ रहे हो इसका क्या इंपॉर्टेंस है। तो ये कंटिजेंसी अप्रोच की बात की जा रही है, मॉडर्न थ्योरी की ही बात की जा रही है ऑर्गेनाइजेशन में। It is similar to system theory as it examines the relationship between the subsystem and specific organization in a given environment and also offers desired solution to particular organization problems. है ना। तो ये एक तरीके से सिस्टमैटिक थ्योरी के साथ थोड़ा बहुत डिपेंडेंट है, दोनों तकरीबन एक ही किस्म की होती है। कंटिजेंसी में आप बहुत ज्यादा अवेयर रहते हो आने वाली चीजों को लेकर के, सिस्टम में सारी चीजें सिस्टम में चल रही होती हैं, है ना। छोटा सा डिफरेंस बस यही है। लेकिन कोई अगर थ्योरी, कोई अगर ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सिस्टमैटिक थ्योरी प्लस कंटिजेंसी दोनों अप्रोच के साथ चलती है, तो वो तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, वो और अच्छे तरीके से वो काम कर पाएगा, ठीक है ना। Because systematic approach is also very important, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। नाउ अगला पैराग्राफ है, its major attention was problem solving puzzles and putting out fire. The approach had practical and realist. ये उसी लाइन को वापस से बोल दिया गया है, इसको छोड़ दो। अच्छा, ये लेक्चर यहीं पे खत्म होता है, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। ये वापस से लग रहा है मुझसे हो गया है कॉपी, ठीक है ना। तो लेक्चर हमारा यहीं पे खत्म होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपसे ये सवाल एग्जाम में अगर डायरेक्टली इस तरीके से नहीं भी पूछा गया तो आपको ये बोला जाएगा that explain the benefits and advantage of modern theory organization, इस तरीके से भी आपसे पूछा जा सकता है। तो जब भी आप सवाल को पढ़ो, ये मत सोचो कि जो मैं पढ़ रहा हूँ एकदम हूबहू सेम क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा। जिन लोगों ने मुझसे अभी तक नोट्स लिए हैं, मैंने सबको कहा है, या अगर बहुत लोगों को नहीं भी कह पाऊँ तो मैं फिर से कहता हूँ आपको कि जब आप नोट्स ले रहे हो तो आप ये मत सोचो कि जो मैंने दिया है एकदम क्वेश्चन भी उसी तरीके से आएगा। आंसर्स वही रहने वाले हैं, बट क्वेश्चन पूछने का तरीका डिफरेंट होता है IGNOU का हर एग्जाम में, ठीक है। समटाइम्स क्वेश्चन आप कनेक्ट कर पाओगे, समटाइम्स आप नहीं कर पाओगे। तो आपको कोशिश करना है कि आप कनेक्ट कर पाओ। इस चीज के लिए आपको बहुत ही थॉरोली नोट्स को पढ़ना होगा अच्छे तरीके से, तो ही आप एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स ला पाओगे। So it is very important कि आप क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से समझें, उसके आंसर्स को ठीक तरीके से पढ़ें और पॉइंट्स को याद रखें, ठीक है ना, ताकि आप लिख सकें एग्जाम में। तो I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो please like comment and share कर दीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चल पाए ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं। जो भी इंटरेस्टेड है वो जुड़ सकते हैं हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। Bye, thank you.